हेलो हेलो जी, मैं हूं Conversion पांडे, आप देख रहे हैं Free Radical Classes। आज करेंगे एक नया Conversion. आइए जल्दी से देखते हैं आज का Conversion. Aniline to para bromo aniline, बहुत ही अच्छा Conversion ये। इसमें मैं आपको कई सारी बातें बताने वाला हूँ। जल्दी से अपने कुर्सी की पेटी बांध लीजिए और हम लोग शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एनिलीन का स्ट्रक्चर देखते हैं जो कि फिनाइल रिंग के ऊपर बैठा हुआ है। तो फिनाइल मतलब बेंजीन के ऊपर आपने छटाया और उस पर क्या लगाया, एन एच टू लगाया, तो इसको बोलेंगे फिनाइल रिंग। उसके ऊपर लगाया है अमाइन ग्रुप, यानी एन एच टू लगा हुआ है। अब इसके आगे हम चलते हैं तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे पैरा एनिलीन बनाना चाहते हैं, पैरा ब्रोमो एनिलीन बनाना चाहते हैं। इसके लिए हम एनिलीन को बनाएंगे, उसके नीचे पैरों पे क्या लगा देंगे, ब्रोमो लगा देंगे। तो हमारा आज का टारगेट है इस एनिलीन से पैरा ब्रोमो एनिलीन बनाने का। आप इस टारगेट को कैसे पूरा करेंगे, देखो सबसे पहले कुछ बातें मैंने कहा इस रिएक्शन में पेटी बांध के बैठो, तो जल्दी पेटी बांध लो अपनी। और फिर देखो यहाँ पर, यहाँ पे हम एनिलीन अगर साइड बनाते हैं और हम एनिलीन का कंपैरिजन जैसे हमने क्लोरिनेशन कराया है, सॉरी क्लोरिनेशन करा, क्लोरोबेंजीन पे रिएक्शन कराएंगे, वैसे सोच के करेंगे तो क्या होगा। तो मैंने थोड़ा छोटा सा क्लोरोबेंजीन बना लिया। अब अगर मैं यहाँ देखूँ, मैंने इसके ऊपर क्या डाल दिया, मैंने इस पर डाला B R two in presence of A L B R three, और यहाँ भी डाला B R two in presence of A L B R three. तो यहाँ पे हमें एक्सपेक्टेड है कि क्लोरीन एक ऑर्थो और पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप है, सो एनिलीन भी वही सेम है, ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप। तो प्रोडक्ट क्या मिलने चाहिए यहाँ पर, और यहाँ पे बी आर आ जाएगा। ऐसे ही प्लस करके एक ऑर्थो बन गया तो एक पैरा वाला बना दोगे, तो यहाँ एक पैरा वाला बना दोगे। ये तो ठीक है, बिल्कुल ठीक है। लेकिन जब हम एनिलीन में ये प्रोडक्ट एक्सपेक्ट करेंगे कि बन जाए तो फिर क्या होगा, देखो यहाँ पर जैसे ही हम सोचेंगे कि यहाँ ब्रोमो वाला ये प्रोडक्ट मिलेगा और एक बार पैरा वाला मिलेगा और पैरा वाले को हम अपना प्रोडक्ट घोषित कर देंगे क्योंकि हमें पैरा वाला ही चाहिए, ये सोचकर हम यहाँ पर इंतजार करेंगे। और A L B R three जो कि क्या है, एक लुइस, लुइस एसिड है। इस लुइस एसिड की वजह से ये एनिलीन जो कि एक बेस है, ये आपस में क्या कर जाएंगे, एसिड बेस कर जाएंगे, और इनकी रिएक्शन से ये इसकी और इसकी रिएक्शन से ये प्रोडक्ट कभी मिलेंगे ही नहीं। और यही रीज़न है कि जब हम फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन में, फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन में डालते हैं क्या, लुइस एसिड को, तो एनिलीन वो रिएक्शन भी शो नहीं करता है, वहाँ पे वो अडक्ट फॉर्म कर लेता है, मतलब एडिशनल प्रोडक्ट फॉर्म कर लेता है, अडक्ट फॉर्म्ड होता है एनिलीन में। तो ना ही फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन देता है, ना ही एसाइलेशन देता है। इसका मतलब एनिलीन पर ब्रोमिनेशन हम किसी भी लुइस एसिड बेस की वजह से नहीं करा सकते, उनकी एब्सेंस में ही कराना पड़ेगा। आओ एब्सेंस में ट्राई करते हैं क्या होता है। तो हमने यहाँ पे बना लिया अपना प्यारा सा एनिलीन फिर से, ठीक है, अब एनिलीन के ऊपर हम क्या कराएंगे, ब्रोमिनेशन। कैसे, खाली ब्रोमीन डाल के देखते हैं। तो हमने खाली ब्रोमीन डालने के लिए क्या करा, यहाँ पर हमने लिखा बी आर टू, थोड़ा सा डाइल्यूट कर दिया वाटर डाल के, तो वाटर डाल दिया। ओके, यहाँ पे जैसे ही हम कराएंगे तो हमारा एक्सपेक्टेशन थी कि हमें ऑर्थो और पैरा मिलेगा। क्यों ऑर्थो पैरा मिलेगा? क्योंकि यहाँ पर एनिलीन जो लगा हुआ है ये कैसा ग्रुप होता है, और aniline is ortho and para directing group. क्योंकि एनिलीन एक ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप है, इसलिए एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट है कि ऑर्थो और पैरा पे मिलेगा। पर एनिलीन दो कदम आगे जाता है और कहता है नहीं सर हम अलग अलग नहीं देंगे, हम क्या करेंगे एक ही बार में आपको सब बना के दे देंगे जोड़ जाड़ के। तो इसके दोनों ऑर्थो और पैरा पे आपको ब्रोमो लगा मिल जाएगा। इसे हम क्या बोलेंगे, इसे बोलेंगे टू फोर सिक्स ट्राई ब्रोमो और साथ में क्या एनिलीन आ जाएगा। अब इसमें दिक्कत क्या है, हमें ये चाहिए नहीं तो दिक्कत तो दिक्कत ही है। इसको देखते हैं तो इसका पीपीटी कैसा होता है, वाइट होता है, वाइट पीपीटी बनता ही है। अब एक चीज़ तो कंफर्म हो गई इस रिएक्शन से कि एनिलीन का अगर कभी टेस्ट करना हो कि एनिलीन डब्बे में है कि नहीं है, तो उस पर आप ब्रोमीन डाल दो, ठीक है, जो कि कैसा होता है, रेडिश ब्राउन होता है। इसका कलर कैसा होता है, रेडिश ब्राउन, और रेडिश ब्राउन को डालोगे और वाइट पीपीटी बन जाएगा। अगर ऐसा हो जाए तो एनिलीन कंफर्म हो जाएगा। तो ये क्या कंफर्म कर रही है रिएक्शन कि एनिलीन है कि नहीं है, ये उसको कंफर्म कर देगा। वास्तव में ही तो सीखने गए थे कि पैरा ब्रोमो एनिलीन कैसे बनेगा, सीख के लिया two four six tri bromo aniline कैसे बनेगा, लेकिन अभी भी हमारा ऑब्जेक्टिव क्लियर नहीं है कि हमें जो बना था वो क्यों नहीं बना। आओ देखते हैं उसे कैसे बनाएंगे जो बनाना था। तो यहाँ पर हम एनिलीन पे एक नई चीज़ डालते हैं, खास कुछ नहीं, आप पहले से थोड़ा बहुत जानते हो। हम यहाँ पर एसिड का एनहाइड्राइड फॉर्म लेंगे। एसिड के एनहाइड्राइड फॉर्म का मतलब ये हुआ, मान लो आपने एसिडिक एसिड लिया और दूसरा एसिडिक एसिड ले लिया, और क्या करेंगे इसमें से वाटर मॉलिक्यूल को ड्रॉप कर देंगे। तो यहाँ से ऐसे वाटर मॉलिक्यूल निकाल दिया और निकाल देंगे तो इनके बॉन्ड ये खत्म, इनका ये खत्म, और ये ओ कॉमन बच गया, इसको जोड़ दो आपस में, तो क्या बन गया एसिड एनहाइड्राइड। और ये एसिड एनहाइड्राइड किस एसिड का है, एसिडिक एसिड का है, तो क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा anhydrous acetic acid, anhydrous acetic acid. तो एनहाइड्रस एसिडिक एसिड को मैंने यहाँ डाल दिया। अब होगा क्या, एन इस पर अटैक करेगा एक कार्बोनिल पर, अटैक करने के बाद यहाँ से बॉन्ड ब्रेक डाउन होगा, फिर फर्दर रिएक्शन होगी। तो उसको सरल भाषा में समझने के लिए क्या करो आप दिमाग में देखो, सोचने के लिए खाली यहाँ से एक एच ले लो, कहाँ एनिलीन से, और इस वाले हिस्से को देखो, ये एसिडिक एसिड ज़्यादा दिख रहा है, ये देखो ये हिस्सा, इतने हिस्से को एच दे दो, ठीक है ना, और बचे हिस्से को क्या करो, जाके एच हटाई जगह पर जोड़ दो। तो हम यही करने वाले हैं, अब एनहाइड्रस एसिडिक एसिड डालेंगे और क्या होगा देखो एनिलीन पर जैसे ही हमने डाला तो यहाँ मैं एनिलीन बना देता हूँ। ओके, एनिलीन पर एक एच हटा लिया और उसकी जगह वो येलो सर्कल वाला हिस्सा भर दिया, सही ना। और बाई प्रोडक्ट में क्या निकल जाएगा साथ में, तो आपका एसिडिक एसिड बाई प्रोडक्ट बन के निकल आएगा यहाँ पर, ये लिख दिया। ये कंपाउंड इंपॉर्टेंट, इसको क्या बोलते हैं, एसिटनाइड।
ये हो गया एसिड एनालाइड जो आपका बना। अच्छा, एसिड एनालाइड की एक खास बात क्या है, ये फीवर वाली ड्रग जो होती है जिसमें फीवर वीवर आ जाता है आपको, उसमें ड्रग के तौर पे यूज़ कराता है, मतलब उस ड्रग में ये कंपाउंड यूज़ होता है, उसकी मैन्युफैक्चरिंग में ये यूज़ होता है। इस कंपाउंड की इंपॉर्टेंस बहुत है, इसलिए हमने इसको नाम भी दे दिया। इसको नाम क्या मिला हुआ है, एसिड एनालाइड। अब इसके ऊपर हम क्या कराएंगे, अब ब्रोमिनेशन फिर से कराएंगे, तो मैंने फिर से ब्रोमीन डाल दिया। अब क्या होगा, क्या ऑर्थो पे अटैक नहीं होगा? दोनों ऑर्थोस पर क्या पैरा पे अटैक नहीं होगा? होगा। ऑर्थो और पैरा पे अब अलग अलग अटैक होगा, क्योंकि ऑर्थो थोड़ी बार्ड हो गई है। बार्ड मतलब वहाँ हिंड्रेंस क्रिएट हो गया है, ऊपर लगे इस ग्रुप की वजह से, जितना बड़ा ग्रुप लग गया, देख रहे हो इतना बड़ी चीज़ लग गई, इस वजह से क्या होगा, वहाँ पे थोड़ा सा क्या हो गया, हलचल वाला माहौल हो गया, इसलिए अब वहाँ पे ऑर्थो पोजीशन कैसी हो गई, थोड़ा सा हिंडर्ड फील करेगी और वहाँ अटैक मुश्किल हो जाएगा। अब जब वहाँ अटैक मुश्किल होगा तो वहाँ एक ही आध बी आर जाके टिक पाएगा, और टिकेगा तो माइनर प्रोडक्ट कहलाएगा। कैसा प्रोडक्ट कहलाएगा, माइनर प्रोडक्ट बनाएगा, तो ये माइनर कहलाएगा। मेजर में क्या बनेगा, बी आर कहाँ भाग के लगना चाहेगा, सिर्फ और सिर्फ पैरा पे लगना चाहेगा, इसलिए पैरा वाला मेजर प्रोडक्ट बनेगा। और दोनों वाले तो बनेंगे ही नहीं, जिसमें ऑर्थो और पैरा पे क्या हो रहा हो, दोनों पे लग रहे हो, ऐसे प्रोडक्ट तो बन नहीं पाएंगे, क्योंकि एक ना एक ऑर्थो तो बिजी रहेगा और एक ऑर्थो एक पैरा पे लगता नहीं है, तो तीनों पे लगता है या फिर एक एक पे लगता है, तो यही दोनों बनेंगे, एक मेजर और एक माइनर बनेगा। और जो मुझे चाहिए था वो मेजर बन गया, पैरों पे आ गया मेरा ब्रोमीन। समझ में आता है? यहाँ तक आपने बन गया। इनके नाम क्या होंगे, तो इनका नामकरण करना बहुत आसान है, पहले से आप जानते हो इसका नाम क्या है, इतने कंपाउंड का, देखो इतने कंपाउंड का नाम तो जानते हो ना, कौन सी चीज़ है, बिल्कुल सही, अभी आपने पढ़ा एसिटलाइड, तो आपने एसिटलाइड लिख दिया पहली, और उसमें क्या लगा हुआ है, ऑर्थो पे ब्रोमो लगा हुआ है, तो यहाँ ऑर्थो ब्रोमो वाला हो गया। यहाँ पर भी ऐसे एसिटलाइड को अलग कर लिया, देखो ये रहा, और इसका नाम क्या हो जाएगा, पैरों पे लगा तो पैरा ब्रोमो हो जाएगा नाम एसिटलाइड। ओके, ये बन गया। अब हम क्या करेंगे, अब इसमें एक स्टेप और बचता है, आपने दो स्टेप ऑलरेडी करा लिए हैं, एक स्टेप के लिए थोड़ा आपको और आगे बढ़ना पड़ेगा। उसमें हम क्या करेंगे, हमें कुछ नहीं करना है, हमें इसमें सिर्फ वाटर डाल देना है। वाटर का मतलब हाइड्रोलिसिस, हाइड्रोलिसिस या तो एसिडिक या बेसिक या कोई नहीं वाली, तो चाहे एसिडिक करा दो और चाहे बेसिक करा दो, फास्ट एंड फास्ट रिजल्ट के लिए, तो एसिडिक के लिए एसिड, बेसिक के लिए बेस डाल दो। डालते ही क्या होगा यहाँ पर, ये देखो, अब दिमाग में यहाँ पे सोचना, इसमें ये हटा दे रहा हूँ, यहाँ सोचो, दिमाग लगाओ, अगर ये बॉन्ड यहाँ से टूटे, टूटेगा जो कि, तो पानी का कौन सा हिस्सा इसको दे दो, तो नाइट्रोजन अपना इलेक्ट्रॉन रखेगा, जैसे दिमाग में लगाओगे तो, तो ये H पॉजिटिव वाला पानी का हिस्सा रख लेगा और ये OH नेगेटिव वाला हिस्सा रख लेगा, तो आपका प्रोडक्ट क्या बन जाएगा, आपका एनिलीन के पास क्या आ जाएगा, एनिलीन के पास आपका आ जाएगा, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, H आ जाएगा।
और बी आर तो नीचे पहले से लगा हुआ है, सही है ना। और साथ में क्या हो जाएगा, वो जो C double bond O C H three जो आपका एसिटाइल ग्रुप है उसमें क्या लग जाएगा, ओ एच लग जाएगा और वो एसिटिक एसिड पूरा हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये आपका प्रोडक्ट बन गया। इसी का नाम तो क्या है, बिल्कुल सही आपने बोला पैरा ब्रोमो एनिलीन आपको मिल गया। तो सबसे पहले आपने क्या करा, एनिलीन के ऊपर एनहाइड्रस एसिटिक एसिड डाला जिससे आपने एसिड एनलाइड बनाया। उसके ऊपर फिर आपने क्या कराया, ब्रोमिनेशन कराया। यहाँ पे क्या कराया, ब्रोमिनेशन, ब्रोमिनेशन कराया। और ब्रोमिनेशन हो या क्लोरिनेशन हो, बेंजीन पे कैसे फॉलो होते हैं, ई एस आर से, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन से। क्यों? क्योंकि जहाँ ये लगते हैं वहाँ के एच को हटा के वहाँ बैठते जाके, इसीलिए इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन कहा जाता है इन्हें। समझ बात आई। फिर आपने क्या कराया, फिर आपने हाइड्रोलिसिस कराई है, इसको क्या कहेंगे, हाइड्रोलिसिस कहेंगे। तो पहले आपने एसिड से रिएक्शन कराई जिससे आपने अमाइड बॉन्ड को फॉर्म किया। देखो ये अमाइड बॉन्ड फॉर्म किया था, दिखाई दिया, ओके। उसके बाद आपने क्या कराया, उसके बाद आपने ब्रोमिनेशन कराया जिससे आपने यहाँ पे ब्रोमो लगाया। उसके बाद आपने क्या करा, हाइड्रोलिसिस करा दी जिससे आपका अमाइन रीगेन हो गया और एसिटाइल ग्रुप अलग हो गया। आई होप आपको ये Conversion समझ में आ गया हो। बहुत ही आसान Conversion तो था नहीं शायद आपके लिए, लेकिन अच्छा लगा होगा, मज़ा आया होगा Conversion करके। तो ऐसी Conversion के लिए मेरे साथ जुड़े रहिए। मिलते हैं अगले Conversion में आपसे। जाने से पहले सवाल का जवाब देते हुए जाओ। थैंक यू सो मच, बहुत सारा प्यार, बहुत सारी दुआएं आपको। टाटा बाय बाय। आज क्या अनोखा सवाल लाए हैं, who is the father of medicine and what was the first medicine made. आपको बताना है कौन है मेडिसिन्स के पिता और पहली बनाई गई ड्रग कौन सी थी। जल्दी से कमेंट में लिख डालो फटाफट से। आपका इंतजार कर रहा है आपका दोस्त Conversion पांडे। और एक बार फिर से टाटा बाय बाय।